पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी लिव आप डाउनलोड करें उसके चेहरे से नकाब उतार ही देता है चेहरा? उस फुटेज में एक बार भी लखन का चेहरा तो देखा ही नहीं हमने मिस्टर कपूर आपका फोन दे ना अरे, अरे पीओ पीओ क्या करे हमें से किसी का ध्यान ही नहीं गया इस बात पर हो सकता ही आदमी लखन हो ही न हमें गुमरा करने के लिए फुटेज बनाया गया हो कितना अच्छा होता ना पापा लखन अंकल और सारे बॉइस आपके जैसे होते हैं गुड बॉइस और फिर से सबकी लाइफ फेडिल जैसे बन जाती हैपी हपी लखन अंकल आपके पापा जैसे ही है बेहू बस ये बात अब आपकी ममा को साबित करनी है लखन बेटा तू चुप क्यों है कुछ तो बता कम से कम मुझे सच तो बता ना मैंने इस सवाल की उम्मीद तुछ से तो नहीं की थी मा तुछ जानती है ना मैं आमनी से कितना प्यार करता हूँ क्या तुझे लगता है कि मैं उसे नुक्सान पहुचा सकता हूँ नहीं बेटा मैं जानती हूँ सब कुछ लेकिन ये भी जानती हूँ कि जो कुछ भी हुआ है उसके बात तेरे मन में कितना गुस्ता भर गया है सब के खिलाफ कितनी कड़वाहट भर गई है तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि मैं किसी नड़की को नुक्सान पहुचाऊंगा और अगर तुझे मुझसे यही उम्मीद है तो अफिर यहाई किसलिए है तू पियू के लिए पियू? हाँ बेटा उस बिचारी बच्ची को जबरदस्ती इन सब चीजों में गसीटा जा रहा है तू तो छोड़कर आई थी ना राम को मा तो फिर तुझे उसकी बेटी की परवा क्यों हो रही अभी? लखन वो छोटी सी बच्ची है बेटा मीडिया ने उसे जबरदस्ती घेर करना जाने कैसे उल्टे सीधे सवाल किये सोच उस पे क्या बीच रही होगी? उस बिचारी की क्या गलती है इन सब चीजों में? बोल जरा शुरुवात से यही तो होता रहा है जिसकी घलती नहीं है सवाल उसी से पूछे जा रहे है सुना तुमने आ दे हम यहाँ पता लगाने आये थे कि लखन को कौन फसाने की कोशिश कर पर हमें स्वाती मा का सच भी पता चलगे तुम खुद बताओ वो औरत जो अपने बेटे को छोड़ कर चली गए थी पैसे के लिए जो लाल्ची है क्या उसकी बेटे की परवा करेगी नहीं न नंदनी कपूर ने तो कभी ऐसा नहीं किया बलकि उन्होंने तो पिऊओ का इस्तमाल किया हमेशा ये सिर्व लाल्ची लोग करना जानते हैं वगर ये लाल्ची नहीं है नहीं स्वातिमा लाल्ची नहीं है और लखन बुरा इंसान नहीं है